नमस्कार दोस्तों, आज की डेट है ट्वेल्थ ऑफ APRIL 2024। स्वागत है आपका आज के करंट अफेयर डिस्कशन में। चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। हमारा पहला आर्टिकल है वो केजरीवाल जी के बारे में। पिटीशन गई थी, केजरीवाल जी ने एक पिटीशन दर्ज की थी दिल्ली हाई कोर्ट में। क्यों की थी? ईडी के खिलाफ। ईडी ने इनको अरेस्ट किया था तो इसको चैलेंज दिया था। अब ये जो पिटीशन दिल्ली हाई कोर्ट में दर्ज की गई तो दिल्ली हाई कोर्ट ने कहा कि ईडी के द्वारा केजरीवाल जी को जो अरेस्ट कर लिया गया है इसमें कुछ भी गलत नहीं था। ईडी के पास पर्याप्त सबूत है और ईडी इनको अरेस्ट कर सकती थी, इसलिए इनको अरेस्ट कर लिया गया था। तो इसमें पॉलिटिक्स बहुत ज़्यादा दी गई इस आर्टिकल में, तो हम इसको डिस्कस नहीं करेंगे। हम चलते हैं हमारे पहले आर्टिकल की ओर। पहला हमारा आर्टिकल है सुभाष चंद्र बोस जी के बारे में। क्यों न्यूज़ में है? न्यूज़ में इसलिए है कि कंगना रनौत है ना, इन्होंने एक स्पीच दी थी कि इन्होंने बताया था सुभाष चंद्र बोस है वो भारत के पहले प्रधानमंत्री है। तो हम इनके बारे में देख लेंगे सुभाष चंद्र बोस जी के बारे में। सुभाष चंद्र बोस जी के बारे में बात करें, इस आर्टिकल में इतना डिटेल में है नहीं, तो हम अपने एंड से डिस्कस करेंगे ताकि आपका प्रीलिम का एक बड़ा टॉपिक कवर हो जाए, साथ ही साथ में आपका हिस्ट्री का एक बहुत बड़ा टॉपिक कवर हो जाए। इनका जन्म हुआ था 23 जनवरी अठारह सौ सत्तानवे को इनका जन्म हुआ था। उड़ीसा के कटक जो शहर है वहाँ पर इनका जन्म हुआ था। 23 जनवरी को पराक्रम दिवस के रूप में भी सेलिब्रेट किया जाता है क्योंकि इसी दिन इनका जन्म हुआ था। इन्होंने 1919 में ICS Indian civil service crack किया एग्जाम और ये आईएएस बन गई। ठीक है, अब उस चीज़ में आईएएस बनना बहुत बड़ी चीज़ थी उस टाइम में, आईएएस बन गई। बाद में तुरंत उन्होंने 1919 में इन्होंने आईएएस का जो पद था उसका त्याग दे दिया और वो भारत आ गए। क्यों भारत आई? इनके अकॉर्डिंग आईएएस बन के देश की सेवा नहीं की जा सकती, भारत जाके स्वतंत्रता का जो आंदोलन है उसमें भाग लेके ही देश की सेवा की जा सकती, देश को आज़ाद करवाया जा सकता है। भारत आए, भारत में आके इन्होंने 1921 में फॉरवर्ड ब्लॉक, मतलब एक फॉरवर्ड पत्रिका थी, इसका जो स्वराज पार्टी थी उनके द्वारा प्रकाशन किया जाता है, तो इनका संपादन स्टार्ट कर दिया इन्होंने 1921 में। बाद में ये एम एन रॉय और जवाहरलाल नेहरू जी के साथ में जुड़े और जो वाम राजनीति थी, वाम राजपंथी जो राजनीति थी उसको प्रमोट करने का भूमिका निभाई, उसको प्रमोट करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। और इसके साथ में जो नेहरू रिपोर्ट आई थी उसका इन्होंने विरोध किया। क्यों? नेहरू रिपोर्ट में बात की गई थी डोमिनियन स्टेटस की, डोमिनियन स्टेटस के ये खिलाफ थे, ये बात करते थे पूर्ण स्वराज की बात करते थे, जबकि नेहरू रिपोर्ट थी उसमें डोमिनियन स्टेटस की बात की गई थी। तो इस प्रकार से इन्होंने डोमिनियन जो स्टेटस वाली बात थी उसका विरोध किया, इन्होंने पूर्ण स्वराज की बात करी। फिर कांग्रेस से इनके जुड़ाव के बारे में बात करें तो कांग्रेस से पहले युवा सदस्य बन गए थे, कांग्रेस का जो युवा समिति थी उसके अध्यक्ष भी बने 1921 में और कांग्रेस से जुड़ गए थे। बाद में 1938 में कांग्रेस का हीरापुर में सेशन हुआ था, सत्र हुआ था, इसमें ये कांग्रेस के अध्यक्ष बन गए। कांग्रेस का हीरापुर में सत्र के बाद में उन्नीस सौ उनचालीस में त्रिपुरी में ये सेशन हुआ। ये जो सेशन था काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। क्यों? यहाँ पर इनके खिलाफ कौन थे? पट्टाभी सीतारामैया। और ये जो पट्टाभी सीतारामैया थे इनको सपोर्ट था गांधी जी का, तो इनडायरेक्टली गांधी वर्सेज बोस हो गया था। क्यों? एक तरफ गांधी जी सपोर्ट कर रहे थे पट्टाभी सीतारामैया को, एक तरफ थे बोस। इसमें ना बोस जीत जाते हैं, बोस ये चुनाव जीत जाते हैं। इसका परिणाम ये हुआ कि गांधी जी और बोस के मध्य ऐसे लोगों को लगा कि तनाव है, तो गांधी जी ने कहा कि ये जो हार हुई पट्टाभी सीतारामैया की, ये मेरी हार है। तो ये सोच के जो सुभाष चंद्र बोस जी था इन्होंने रिजाइन दे दिया, जो अपना पद था, अध्यक्ष पद था, इससे रिजाइन दे दिया, बिकॉज कि इनको लगा कि गांधी जी के खिलाफ, इनको लगा कि मैं जीता हूँ, तो इनका जो माहौल था पूरा बिगड़ गया था, तो इन्होंने कांग्रेस से अपना जो पद था उसको त्याग दे दिया और इन्होंने फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना कर दी। ये फॉरवर्ड ब्लॉक का मुख्य उद्देश्य क्या था? फॉरवर्ड ब्लॉक का मुख्य उद्देश्य था वाम राजनीति राज, राजनीति थी उसको प्रमोट करना। पश्चिम बंगाल में वाम राजनीति को प्रमोट करने का मुख्य उद्देश्य था। बाद में ये जर्मनी चली गई, जर्मनी जाके इन्होंने आज़ाद हिंद रेडियो था उनकी स्थापना करी। अब आज़ाद हिंद रेडियो क्या काम करते थे, आज़ाद हिंद रेडियो के द्वारा ये क्या काम करते थे, इस रेडियो के माध्यम से जर्मनी में जाकर ये स्पीच देते थे और ये जो स्पीच है ना, इसको जो देश की आम जनता सुनती थी तो उनको मोटिवेशन देने के लिए, उनको देश की राजनीति में आगे आने के लिए, देश का जो स्वतंत्रता का आंदोलन था उसमें आगे आने के लिए प्रेरित करते थे। और इसी रेडियो में एक स्पीच के दौरान इन्होंने महात्मा गांधी को राष्ट्रपति पिता कह के संबोधित किया था। तो राष्ट्रपिता महात्मा गांधी को सबसे पहले किसने संबोधित किया था? वो आज़ाद हिंद फौज के अध्यक्ष और सुभाष चंद्र बोस जी द्वारा इनको संबोधित किया गया था। आज़ाद हिंद जो रेडियो था इस दौरान ही इनको संबोधित किया गया था। बाद में जर्मनी से जापान चले गए और यहाँ से सिंगापुर चले गए। इन्होंने जर्मनी, जापान और सिंगापुर से रिक्वेस्ट की कि हमारी हेल्प करो, हमें किसी भी हालत में इंडिया को आज़ाद करवाना है। और इंडिया को जो आज़ाद करवाना है ना, वो सेना के द्वारा ही किया जाता है। सेना जो कार्रवाई है उसके द्वारा इंडिया को आज़ाद करवाया जा सकता है। तो बाद में ये आईएनए ज्वाइन कर ली इन्होंने। आईएनए की स्थापना किसने की थी? आईएनए की स्थापना मोहन सिंह और जापान के एक मेजर थे इचवी, इनके द्वारा स्थापना की गई थी। इसके सैनिक कौन थे? इसमें पचास हजार प्लस सैनिक थे। ये जो सैनिक थे ना, जापान और इनके मध्य जो अटैक और हो रहा था ब्रिटिशर के मध्य, उसमें कुछ प्रिजनर थे, कुछ कुछ सैनिकों को बंदी बना दिया गया था। ये जो बंदी थे इनको सैनिक बना दिया गया आईएनए का, इंडियन नेशनल आर्मी का इनको सैनिक बना दिया गया। और बाद में जो ये आईएनए थी इन्होंने अटैक कर दिया इम्फाल पर और कुछ टाइम बाद में ये पराजित हो जाती क्योंकि इनको पूरा सपोर्ट नहीं मिल पाता जापानी सेना का, तो ये पराजित हो जाती है। 1945 में वर्ल्ड वॉर सेकंड खत्म हो जाता है और जापान की हार हो जाती है, तो ये आईएनए थी वो खत्म हो चुकी थी क्योंकि इनको बाद में सपोर्ट नहीं मिल पाता। फिर आईएनए के खिलाफ भारत में मुकदमा चला गया, इसके खिलाफ बहुत बड़ा विरोध प्रदर्शन भी हुआ भारत में कि आईएनए के खिलाफ इस प्रकार से मुकदमा नहीं चला सकते हो आप। फिर आज़ाद हिंद सरकार की इन्होंने स्थापना भी की थी, जिसके कारण इनके पहले प्रधानमंत्री बने थे। तो उन्नीस में इन्होंने आज़ाद हिंद सरकार की स्थापना करी। इसकी जो कैपिटल थी वो पोर्ट ब्लेयर में थी, ठीक है। भारत के भी पहले प्रधानमंत्री भी घोषित हो गई, मतलब आज़ाद हिंद सरकार में ये पहले प्रधानमंत्री बने और होम मिनिस्टर भी बने। रास बिहारी बोस थे वो इनके सलाहकार थे। लक्ष्मी जी ये एक महिला थी लक्ष्मी, वो उनको महिला का अध्यक्ष बना दिया गया था। 1945 में इनका देहांत हो गया। आज़ाद हिंद सरकार के बारे में बात करें तो इनकी खुद की अदालत भी थी, इनकी खुद की करेंसी भी थी, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट इन्होंने भूमिका निभाई थी। कुछ इंपॉर्टेंट इन्होंने स्लोगन भी दिए थे, जैसे कि दिल्ली चलो, जय हिंद, तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा, इस प्रकार के कुछ इंपॉर्टेंट इन्होंने स्लोगन भी दिए थे। तो इनकी भूमिका बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो सकती है। ये देखो 1919 में आई आई सी एस है, फिर ज्वाइन कर दी, फिर रिजाइन दे दिया। 23 में ये अध्यक्ष बन गए थे बंगाल में युवा कांग्रेस के। 30 में वापस ये मेजर बने।
मेयर बन गए थे कलकत्ता के, फिर अड़तीस में हीरापुर, फिर त्रिपुरी, फिर इन्होंने छोड़ दिया त्रिपुरी, फिर आईएनए ज्वाइन कर ली, फिर इन्होंने पोर्ट ब्लेयर में अपनी खुद की सरकार बना ली और पैंतालीस में इनकी मृत्यु हो जाती है। ये सुभाष चंद्र बोस जी के बारे में काफ़ी डिटेल में आर्टिकल था। तो चलते हैं अब हमारे नेक्स्ट आर्टिकल की ओर। नेक्स्ट जो हमारा आर्टिकल है वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ट्रेडिशनल न्यू ईयर फेस्टिवल के बारे में। सबसे पहले यह है ना, न्यूज़ में क्यों है, राष्ट्रपति के द्वारा अलग अलग जो सेलिब्रेट किए जाते हैं इस दिन त्यौहार, उनको बधाई दी गई, इसलिए न्यूज़ में है। तो देखो हम क्या बात करेंगे, हम ये बात करेंगे जो है ना, इस दिन चैत्र मास को भारत में अलग अलग त्यौहार सेलिब्रेट किए जाते हैं। चैत्र मास है वो हिंदू नववर्ष का शुरुआत माना जाता है, हिंदू नववर्ष के अकॉर्डिंग ये पहला महीना माना जाता है। तो अलग अलग रीजन में इसको अलग अलग नाम से सेलिब्रेट किया जाता है, बट इसका मकसद यही है कि ये पहला महीना है, इसको सेलिब्रेट किया जाना है, ठीक है। तो अब इसका ये ध्यान रखना कि ये पहला महीना चैत्र मास का, इसको पहले दिन ही सेलिब्रेट किया जाता है, बट अलग अलग रीजन में इसको अलग अलग नाम होगा, इसका अलग अलग इसका महत्व होगा और अलग अलग रीजन से इसे सेलिब्रेट किया जाएगा। तो सबसे पहले हम बात करेंगे किसके बारे में, चैत्र शुक्लादि के बारे में। अब चैत्र शुक्लादि क्या होता है? चैत्र शुक्लादि है ना, चैत्र मास है वो हिंदू कैलेंडर के अकॉर्डिंग पहला मास है, इसलिए इसे चैत्र शुक्लादि को पहले दिन की शुरुआत के रूप में सेलिब्रेट किया जाता है हिंदू कैलेंडर के अकॉर्डिंग, विक्रम संवत के अकॉर्डिंग, ठीक है। तो पहला दिन कौन सा पड़ता है? पहला दिन पड़ता है चैत्र शुक्लादि, इसलिए इसको सेलिब्रेट किया जाता है। अब हम बात करेंगे विक्रम शुक्लादि क्या होता है, यानी विक्रम शुक्लादि क्या होता है। तो विक्रम संवत है ना, विक्रम संवत की शुरुआत की गई थी सम्राट विक्रमादित्य के द्वारा। क्या हुआ था, शक थे ना, उन्होंने उज्जैन पे अटैक कर दिया और उज्जैन के सम्राट कौन थे? उज्जैन के सम्राट थे सम्राट विक्रमादित्य। तो इन्होंने जो ये थे ना, इनको पराजित कर दिया। किनको पराजित कर दिया? इन्होंने शकों को पराजित कर दिया और एक नए युग की शुरुआत की। तो इन्होंने नए युग की शुरुआत की। इस दिन इन्होंने जो चंद्र था ना, ठीक है, इसके अकॉर्डिंग नया ये कैलेंडर बनाया और इस कैलेंडर को शुरुआत कर दिया कि ये हिंदू नववर्ष की शुरुआत है यहाँ से, ठीक है। उत्तरी भारत में इसका पालन किया जाता है। उत्तरी भारत के अकॉर्डिंग जो नववर्ष की शुरुआत है वो विक्रम संवत के अकॉर्डिंग ही होती है। तो ये विक्रम संवत का कुछ इतिहास है, आपको पता होना चाहिए। इसकी शुरुआत सम्राट विक्रमादित्य के द्वारा की जाती है शकों को हराने पे। शक संवत भी होती है, वो शकों के द्वारा उसकी शुरुआत की गई थी। फिर उगादी क्या होता है? उगादी एक नया त्यौहार है। इस दिन नववर्ष सेलिब्रेट किया जाता है। कहाँ पर नववर्ष सेलिब्रेट किया जाता है? आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, कर्नाटक और महाराष्ट्र के कुछ रीजन में इसे सेलिब्रेट किया जाता है उगादी को। उगादी सेलिब्रेट किया जाता है नववर्ष के अकॉर्डिंग, चैत्र मास में ही सेलिब्रेट किया जाता है, हिंदू नववर्ष के अकॉर्डिंग सेलिब्रेट किया जाता है, बट कौन से रीजन में सेलिब्रेट किया जाता है ये आपको पता होना चाहिए। आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, कर्नाटक और महाराष्ट्र में इसे सेलिब्रेट किया जाता है। उगादी का मतलब होता है युग होता है, दो वर्ड से बना, उग यानी युग, युग का मतलब होता है उम्र यानी एज, आदि का मतलब होता है शुरुआत, यानी कि नई उम्र की शुरुआत इसे माना जाता है, नए दिन की शुरुआत के रूप में इसे सेलिब्रेट किया जाता है। यहाँ पर एक व्यंजन बनता है, एक फूड तैयार किया जाता है, जिसे उगादी पर्ची कहा जाता है। तो उगादी पर्ची कहाँ तैयार किया जाता है आपको रीजन पता होना चाहिए, कौन से त्यौहार में, तो उगादी त्यौहार में सेलिब्रेट किया जाता है। फिर किससे बनता है? फूल, इमली, गुड़, कच्चे आम वगैरह, इनसे ये फूड बनाया जाता है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट त्यौहार होता है, सारे लोग आपस में मिलते हैं। घर का जो दरवाजा होता है वहाँ पर एक तोरण बनाते हैं, ये दरवाजा है यहाँ पर तोरण बनाया जिसे तोरण कहा जाता है या तोरणालू भी कहा जाता है। तो ये घर का दरवाजे पर ऐसे इस प्रकार से एक तोरण बनाया जाता है, ठीक है। अब हम बात कर लेते हैं गुड़ी पड़वा के बारे में। गुड़ी पड़वा हिंदू का काफ़ी एक इंपॉर्टेंट त्यौहार है। कहाँ इसे सेलिब्रेट किया जाता है? गुड़ी पड़वा को गोवा, और महाराष्ट्र में सेलिब्रेट किया जाता है। ये भी नववर्ष की शुरुआत के रूप में इसे सेलिब्रेट किया जाता है। इसका इंपॉर्टेंस बहुत ज़्यादा है। तो गुड़ी पड़वा दो शब्दों से मिलकर बनता है। गुड़ी का मतलब होता है माला, पड़वा ये संस्कृत शब्द पदावु जहां से लिया गया, जिसका मतलब होता है नया पखवाड़ा या चंद्रमा के अकॉर्डिंग नया पखवाड़ा है, पहले दिन की शुरुआत को संदर्भित करता है। महाराष्ट्र गोवा हमने देख लिया, यहाँ पर ये सेलिब्रेट किया जाता है। कुछ कर्नाटक के रीजन में भी इसे सेलिब्रेट किया जाता है। यहाँ रंगोलियाँ बनाई जाती है, जुलूस निकाले जाते हैं, इस प्रकार से होता है। महत्व क्यों, सिग्निफिकेंस क्यों है? पहला, जो ब्रह्मा जी है ना, इन्होंने ब्रह्मांड का निर्माण किया था। फिर भगवान राम है वो रावण को पराजित करके वापस अयोध्या लौटे थे, इसलिए भी इसे सेलिब्रेट किया जाता है। साथ ही साथ में जो छत्रपति महाराज है ना शिवाजी, इनका राज्य अभिषेक भी हुआ था, ये राजा के रूप में इन्होंने ज्वाइन किया था, मतलब राजा बने थे इस दिन, इसलिए भी इसे सेलिब्रेट किया जाता है। फिर हम बात कर लेते चेटी चंद, ठीक है, चेटी चंद है ना वो सिंधियों में मनाया जाता है, सिंधी कम्युनिटी है उनके द्वारा मनाया जाता है। इसे झूलेलाल जयंती के रूप में भी मनाया जाता है। इस, इस दिन झूलेलाल जी है उनको डेडिकेट किया जाता है, उनकी पूजा की जाती है, तो ये उनको डेडिकेट है। जो चैत्र मास है वहाँ पर सिंधी भाषा में चेत कहा जाता है, इसलिए इसे चेटी चंद कहा जाता है। इसका महत्व क्या है? इसका महत्व यही है कि झूलेलाल जी जिनको अवतार माना जाता है, भगवान जो वरुण देव हैं उनका अवतार माना जाता है, तो इन्होंने सिंधियों की रक्षा की थी, सिंधी कल्चर को बचाया था, इसलिए चेटी चंद को सेलिब्रेट किया जाता है। तो चेटी चंद सिंधियों के द्वारा झूलेलाल जी को डेडिकेट है, ठीक है, ये चीज़ आपको पता होना चाहिए। फिर नवरे, नवरे के बारे में बात करें तो नवरे को कश्मीर में सेलिब्रेट किया जाता है, ठीक है, किसको डेडिकेट है ये? देवी सारिका को डेडिकेटेड है। इस दिन इनको श्रद्धांजलि दी जाती है और ये चैत्र नवरात्रि के पहले दिन में सेलिब्रेट किया जाता है। इस दिन जो कश्मीरी पंडित है वो थाली में चावल भरते हैं और इसे मनाए जाते हैं। इसमें दोहाने, उर्वरकता इसके रूप में इसे मनाया जाता है और वसंत ऋतु की शुरुआत के रूप में इसे सेलिब्रेट किया जाता है। तो नवरे को कश्मीर में देवी सारिका को सेलिब्रेट किया जाता है, कश्मीरी पंडितों के द्वारा चावल भरे जाते हैं थाली में, इस प्रकार से इसे मनाया जाता है। फिर है साजिदू चेराबो। साजिदू चेराबो को कहाँ सेलिब्रेट किया जाता है? साजिदू चेराबो को मणिपुर में सेलिब्रेट किया जाता है। साजिदू चेराबो को मणिपुर में सेलिब्रेट किया जाता है। मणिपुर की एक जनजाति है मैतिस, इनके द्वारा इसे मनाया जाता है। इस दिन क्या होता है? इस दिन ये लोग हैं नया नया भोजन बनाते हैं, भगवान की पूजा करते हैं, प्रार्थना करते हैं, नृत्य करते हैं, चाक हाउ नामक एक व्यंजन भी बनाते हैं। तो चाक हाउ व्यंजन कहाँ मनाया जाता है? ये मणिपुर में साजीबू चेराबो के दौरान मनाया जाता है। तो ये सारे जो त्यौहार हैं इनके बारे में आपको पता होना चाहिए, कहाँ सा कौन सा त्यौहार कहाँ मनाया जाता है, इसका इंपॉर्टेंस क्या है और किसको ये डेडिकेट है। ये तीन चार चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। जैसे हमने यहाँ पर देखा गुड़ी पड़वा कहाँ मनाया जाता है? महाराष्ट्र गोवा में, ठीक है। भगवान छत्र राम इस दिन घर आए थे, ब्रह्मा जी है उन्होंने नए जो पूरे ब्रह्मांड की रचना की थी, छत्रपति शिवाजी महाराज बने थे, इसलिए सेलिब्रेट किया जाता है। फिर ये देख लिया चैत्र शुक्लादि क्या होता है, तो चैत्र नवाज की शुरुआत है इसे चैत्र शुक्लादि। फिर मैंने विक्रम संवत के बारे में देखा, उगादी जो आंध्र प्रदेश कर्नाटक वहाँ सेलिब्रेट किया जाता है। चेती चांद ये कहाँ सेलिब्रेट किया जाता है? चेती चांद को जो सिंधी कम्युनिटी उनके द्वारा नवरे कश्मीर में, फिर साजी चेरुबो मणिपुर में सेलिब्रेट किया जाता है। तो ये सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए।
चलते हैं हमारे नेक्स्ट आर्टिकल की ओर। नेक्स्ट जो हमारा आर्टिकल है वो फाइनेंस कमीशन से संबंधित है। क्यों न्यूज़ में फाइनेंस कमीशन से संबंधित? अभी क्या हुआ, सिक्सटीन फाइनेंस कमीशन है, उनके एक नए जो मेंबर है उनको अपॉइंट किया गया मनोज पांडा जी को, इसलिए ये न्यूज़ में है। तो सिक्सटीन फाइनेंस कमीशन के बारे में बात करें तो इनके अध्यक्ष है अरविंद पनगाड़िया जी। बाकी जो मेंबर हैं उनके बारे में आपको याद रखने की आवश्यकता नहीं है, उनके बारे में क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा, तो आपको अध्यक्ष के बारे में पता होना चाहिए। अब इनका टर्म क्या है, इनको है ना 2025 के नवंबर तक, सॉरी अक्टूबर तक इनको अपनी रिपोर्ट देनी है। 2025 के अक्टूबर तक इनको रिपोर्ट देनी है और ये जो रिपोर्ट देगी, जो सिफारिशें देगी वो 2026 से लागू होगी। 2026 से 5 साल तक, 2031 तक ये चलेगी। इनकी सिफारिश 5 साल तक चलेगी, यानी 2026 में अपनी रिपोर्ट देंगे, 2031 तक ये चलेगी। तो इनकी शुरुआत है फाइनेंशियल ईयर 2027 से हो जाएगी। अब ये रिपोर्ट है वो इन दिनों में दी जाएगी, इस दौरान सारा चीज़ें दी जाएगी। फाइनेंस कमीशन के बारे में देख लेते हैं, ये चीज़ इंपॉर्टेंट है। फाइनेंस कमीशन, इसकी स्थापना पहले जो फाइनेंस कमीशन इसकी स्थापना कब की थी, तो इसकी स्थापना 1951 में की गई थी। ये एक संवैधानिक निकाय है। संवैधानिक निकाय का मतलब क्या होता है, इसकी स्थापना है ना वो संविधान में की गई है, मतलब इसका वर्णन है वो संविधान में की गया है। संविधान का अनुच्छेद 280 आर्टिकल 218 में इनके बारे में वर्णन किया गया है, इसलिए ये एक संवैधानिक यानी कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है। काम क्या करती, राज्य और केंद्र के जो वित्तीय है ना उनके सुझाव देने का काम करती है। इसे गठित भारत के राष्ट्रपति के द्वारा किया जाता है। क्या जिम्मेदारी होती है, केंद्र और राज्यों के मध्य जो वित्त होता है, फंड होता है, उनका मूल्यांकन करना, उनका एवैल्यूएशन करना, ठीक है, किस प्रकार से वो परफॉर्म कर रहा है। साथ ही साथ में जो कर होते हैं, टैक्स होते हैं, उनका बंटवारा किस प्रकार से होगा, करों का निर्धारण किस प्रकार से होगा, ये सारी चीज़ें हैं वो इनके द्वारा सिफारिश दी जाती है। कार्य करते हैं, सभी स्तर पर परामर्श देने का काम करती है, सलाह देने का काम करती है। जो संघवाद होता है, सहकारी संघवाद, उसे हमारे को जो हमारा फेडरलिज्म है उनको प्रमोट करने का काम करती है, उसको मजबूत करने का काम करती है ये फाइनेंस कमीशन के द्वारा। इनकी स्ट्रक्चर के बारे में बात करें तो एक अध्यक्ष होते हैं, चार इनके अन्य सदस्य होते हैं। इन चार सदस्यों की नियुक्ति किसके द्वारा, अध्यक्ष के द्वारा की जाती है। इनकी सिफारिशें कैसी होती है, इनकी जो रिकमेंडेशन होती है वो सलाहकारी होती है, मतलब एडवाइजरी होती है, बाध्यकारी नहीं होती है, मतलब बाइंडिंग नहीं होती। अगर कोई सलाह दे दे तो बाइंडिंग नहीं होती, मानना नहीं मानना वो सेंट्रल गवर्नमेंट पे डिपेंड करता है। क्या योग्यता होनी चाहिए इनका अध्यक्ष बनने के लिए या इनका मेंबर बनने के लिए, तो मेंबर है वो हाई कोर्ट का जज हो सकता है, इनको नॉलेज होनी चाहिए, इकोनॉमिक्स की नॉलेज होनी चाहिए, ये सारी नॉलेज है वो इसका अध्यक्ष बन सकता है। तो ये हमारा पूरा आर्टिकल था फाइनेंस कमीशन से संबंधित। नेक्स्ट ये आर्टिकल है, ये मेंस के पर्सपेक्टिव से काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये एडिटोरियल है जो कि न्यूज़ में था। हमारे Telegram चैनल ज्वाइन कर लो, वहाँ पर ये एडिटोरियल मिल जाएगा। एडिटोरियल यही है कि भारत में है ना यूथ काफ़ी ज़्यादा सुसाइड कर रहे हैं, इसके क्या रीज़न है, यूथ में सुसाइड क्यों देखा देखने को मिल रहा है। तो काफ़ी अच्छा आर्टिकल है, आपका कवर हो जाएगा एडिटोरियल पर्सपेक्टिव से, मेंस के पर्सपेक्टिव से काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसको वहाँ देख लेना। नेक्स्ट जो आर्टिकल है वो सीतवे बंदरगाह के बारे में। क्यों न्यूज़ में भारत में जो विदेश मंत्रालय है, जो एक्सटर्नल अफेयर्स है, उनके द्वारा सीतवे बंदरगाह है उसको मंजूरी दे दी गई है, अब इसको भारत संचालित करेगा, इसलिए न्यूज़ में। इसी के साथ में जो सीतवे बंदरगाह है वो दूसरा बंदरगाह का बन गया जिसे भारत संचालित करेगा, यानी उसको मैनेज भारत करेगा। इससे पहले कौन सा बंदरगाह था जिसे भारत सरकार के द्वारा मैनेज किया जाता था? तो इससे पहले चाबहार जो है ना ईरान का बंदरगाह, यानी चाबहार पोर्ट है, उसको भारत के द्वारा मैनेज किया जाता है। अब सीतवे बंदरगाह को भी भारत मैनेज करेगा। सीतवे बंदरगाह के बारे में कुछ जानकारी प्राप्त कर लेते हैं। सीतवे बंदरगाह है ना, कौन सी रिवर पर है? ये कलादान रिवर है। कलादान रिवर कहाँ पर है? ये म्यांमार की कलादान रिवर है। और कौन से प्रांत में? रखाइन प्रोविंस में। म्यांमार का जो रखाइन प्रोविंस है, ठीक है, रखाइन प्रोविंस में ये बंदरगाह है और ये कलादान रिवर पर लोकेटेड है। ये जो हमारा एक प्रोजेक्ट है, काफ़ी महत्वपूर्ण प्रोजेक्ट है, Kaladan multi modal transit transport project है, इसका पार्ट है। ये प्रोजेक्ट क्या करता है, इसमें जो ये भारत है ना, भारत बांग्लादेश से होते हुए म्यांमार होते हुए एक प्रोजेक्ट बनाएगा। इसमें क्या होगा, रोड, रेल और जल तीनों माध्यम में ट्रांसपोर्टेशन को बढ़ाया जाएगा, ताकि क्या हमारा जो इंपोर्ट एक्सपोर्ट है वो ईजी हो जाए। इसके साथ ही हमें जो साउथ एशिया के सारे देश हैं उनको कवर करेंगे, साथ ही साथ म्यांमार है, हमारा जो नॉर्थ ईस्ट के राज्य हैं उनमें भी हमारा व्यापार अच्छा हो जाएगा, साथ ही साथ आसियान के देश है उनके साथ में भी हमारा व्यापार अच्छा हो जाएगा, ट्रेड बढ़ेगा। इसके लिए ये जो प्रोजेक्ट है वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। मल्टी ट्रांजिट प्रोजेक्ट यानी कि मल्टी ट्रांजिट का मतलब क्या होता है? मल्टी ट्रांजिट का मतलब होता है रोड, रेल, एयर, जल, इन सारे माध्यम में ट्रांजिट जो ट्रांसपोर्ट है उसको बढ़ावा देना, इसलिए मल्टी मॉडल ट्रांजिट प्रोजेक्ट भी इसे कहा जाता है। सिग्निफिकेंस क्या होगा? हमारा ट्रेड बढ़ेगा, व्यापार सुगम हो जाएगा, वाणिज्य और व्यापार को बढ़ावा देगा, ये सारा जो है ये इसके फायदे होंगे। तो नेक्स्ट जो हमारा आर्टिकल है वो प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के बारे में। क्यों न्यूज़ में है? इस साल इसमें बढ़ोतरी देखी गई है इसलिए न्यूज़ में है, तो न्यूज़ हमारे लिए महत्वपूर्ण नहीं है। हम बात कर लेते हैं प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के बारे में। इस स्कीम की शुरुआत कब की गई थी? 2016 में इस स्कीम की शुरुआत की गई थी। ये एक सेंट्रल सेक्टर स्कीम है। सेंट्रल सेक्टर होती है, एक सेंट्रल स्पॉन्सर्ड स्कीम है। इन दोनों के बारे में आपको पता होना चाहिए। सेंट्रल सेक्टर स्कीम यानी केंद्रीय क्षेत्र स्कीम ऐसी होती है जिसमें फंड यानी पैसे भी सरकार, केंद्र सरकार दे रही है, उसको मैनेज भी केंद्र सरकार के द्वारा किया जा रहा है, उसे सेंट्रल सेक्टर स्कीम कहा जाता है, यानी केंद्रीय क्षेत्र स्कीम कहा जाता है। फिर होती है सेंट्रल प्रायोजित, यानी केंद्र की प्रायोजित, केंद्र उसे प्रायोजित करेगी, स्पॉन्सर्ड करेगी, लेकिन पैसे कौन देगा? पैसे स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा दिए जाएंगे, संचालन उसका स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा किया जाएगा, उसे सेंट्रल प्रायोजित यानी सेंट्रल स्पॉन्सर्ड स्कीम कहा जाता है। तो इन दोनों के बारे में आपको पता होना चाहिए। तो हम बात कर रहे हैं प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के बारे में, तो ये सेंट्रल सेक्टर स्कीम है, यानी कि केंद्र सरकार इसे पैसे देगी, केंद्र सरकार इसे तैयार करेगी और इसमें कुछ हेल्प है वो राज्यों के द्वारा भी की जा सकती। उद्देश्य क्या होगा? प्राकृतिक आपदाएं वगैरह आ जाती है, कीट हमले कर देते हैं, मतलब फसल जो हमने तैयार कर ली, किसानों ने तैयार कर ली, उसके बाद में कुछ नुकसान हो जाता है, तो पोस्ट हार्वेस्ट हार्वेस्टिंग जो लॉस होते हैं उनको ये कवर करेगी, बीमा कवर करेगी और उसके साथ में किसानों को सहायता देने का ये काम करेगी। विशेषता क्या हो गया? सभी चरणों को, पहले तो क्या था इसमें ओनली पोस्ट हार्वेस्टिंग को कवर करती थी, अब है फसल आप उगा रहे हो कोई नुकसान हो गया उसे कवर करेगी, फसल उगाने के बीच में कोई नुकसान हो गया, फसल उगाने के बाद में कुछ कवर हो गया, ट्रांसपोर्टेशन में कुछ नुकसान हो गया, इन सारी चीज़ों को ये कवर करने का काम करेगी। ये है ना इतने परसेंट देगी, किसानों को इतने परसेंट देने होंगे, मतलब दो परसेंट किसान खरीफ में देगी, रबी में डेढ़ परसेंट देंगे और बागबानी है उसमें पाँच परसेंट किसान देंगे, बाकी है वो किसके द्वारा दिया जाएगा, बाकी गवर्नमेंट के द्वारा दिया जाएगा। तो ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए फसल बीमा योजना के बारे में। चलते हैं हमारे नेक्स्ट आर्टिकल की ओर। नेक्स्ट जो आर्टिकल है इको सेंसिटिव जोन के बारे में। क्यों न्यूज़ में हरियाणा में एक wild life sanctuary Sukhna wild life sanctuary, इसके आसपास का रीजन है उसको इको सेंसिटिव जोन घोषित करने के लिए कुछ अधिसूचना वगैरह जारी की गई है, इसलिए हम बात कर लेते हैं इको सेंसिटिव जोन होता क्या है। कोई प्रोटेक्टेड एरिया, ये जैसे वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, ये नेशनल पार्क है, तो इसका जो आसपास का एरिया होता है ना, ये काफ़ी नाजुक एरिया है, ऐसा एरिया होता है वहाँ पर जो पारिस्थितिकी है ना उसका महत्वपूर्ण बहुत ज़्यादा है, इसका इंपॉर्टेंस बहुत ज़्यादा है, नुकसान हो सकता है इसको, अगर इसको संभाला नहीं गया ना तो इसका नुकसान हो जाएगा। तो ऐसे एरिया को इको सेंसिटिव जोन घोषित कर दिया जाता है। वहाँ पर भी कुछ रिस्ट्रिक्शन लगाई जाती है। ये रिस्ट्रिक्शन अलग अलग प्रकार की होती है। सबसे पहले ये जो इको सेंसिटिव जोन होते हैं ना, ये कौन से एक्ट के तहत घोषित की जाते हैं, देखो ये चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। यूपीएससी क्वेश्चन पूछ सकता है कि जैसे कि नेशनल पार्क है वो कौन से एक्ट के तहत घोषित किया जाता है, वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कौन घोषित करता है, कौन से एक्ट के तहत घोषित किया जाता है, ऐसे इको सेंसिटिव जोन कौन घोषित करता है, किसके तहत घोषित किया जाता है, ये सारी चीज़ें हैं वो पता होनी चाहिए। तो इको सेंसिटिव जोन है, जो, जो इको सेंसिटिव जोन है वो पर्यावरण संरक्षण अधिनियम, ठीक है, इस एक्ट के तहत इसे घोषित किया जाता है। पर्यावरण संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ छियासी है, उसके तहत इसे घोषित किया जाता है। और कौन घोषित करता है, केंद्र सरकार इसे घोषित करती है। तो ये चीज़ एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन एक्ट 1986 का, उसके तहत इसे घोषित किया जाता है, सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा इसे घोषित किया जाता है। ये दो चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। अब इसमें तीन प्रकार का होता है रिस्ट्रिक्शन। पहला है फुल रिस्ट्रिक्शन, यहाँ पर आप कुछ भी नहीं कर सकते। इसके इसमें क्या होता है, आप इसमें जाके माइनिंग नहीं कर सकते हो, खनन नहीं कर सकते हो, प्रदूषण नहीं फैला सकते हो, ये सारी चीज़ें यहाँ पर नहीं कर सकते हो, ठीक है। दूसरी है रेगुलेटेड। रेगुलेटेड में क्या होती है, यहाँ पे वृक्षों की कटाई नहीं कर सकते हो, इस प्रकार की खेती नहीं कर सकते हो जिससे इसको नुकसान हो। तीसरी अनुमति। अनुमति यानी कि यहाँ पर चारावाही कर सकते हो, बागबानी जो खेती है वो कर सकते हो, कुछ अपने एनर्जी सोर्स है वो अपना सकते हो। तो ये इन पे प्रोटेक्शन का लेवल है। तो ये इको सेंसिटिव जोन के बारे में देख लिया। नेक्स्ट आर्टिकल है, ये भी मेंस के लिए एडिटोरियल एक था, काफ़ी इंपॉर्टेंट एडिटोरियल था कि महिलाओं की है ना एम्प्लॉयमेंट में भागीदारी वो कम क्यों है, इसके बारे में था, काफ़ी अच्छा है ये मेंस के लिए। तो हमारे एडिटोरियल डिस्कशन में मिल जाएगा, टेलीग्राम में आपको ये मिल जाएगा, तो इसको जरूर देख लेना। चलते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की ओर। नेक्स्ट है ये भी मेंस के लिए, ये हेल्थ केयर के बारे में। हेल्थ केयर है वो इंक्लूसिव होना चाहिए, इससे संबंधित है, तो ये भी मेंस के लिए एडिटोरियल में आपको मिल जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की ओर। नेक्स्ट जो आर्टिकल है पोलर वर्टिक्स के बारे में, ध्रुवीय भंवर के बारे में। तो क्यों न्यूज़ में इसका कुछ अध्ययन किया गया है, इसके लिए ये न्यूज़ में है। देखो पोलर वर्टिक्स साइंटिस्ट के अकॉर्डिंग ये जो है ना हमारा समताप मंडल, ठीक है, समताप मंडल यानी कि स्ट्रेटोस्फीयर, यहाँ पर है ना उष्णता यानी कि गर्मी लगातार बढ़ रही है, ठीक है, वार्मिंग लगातार बढ़ रही है। इसका प्रभाव कहाँ देखने को मिल रहा है, इसका प्रभाव है वो पोलर एरिया जो ध्रुवीय रीजन है वहाँ पर देखने को मिल रहा है। ध्रुवीय रीजन में जो पोलर वर्टेक्स होता है इसमें क्या होता है, ये जो दोनों ध्रुव है ना हमारे दोनों पोल है, वहाँ पर जो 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 टेम्परेचर होता है वो बहुत ही ज़्यादा कम होता है। टेम्परेचर कम होता है, इसका मतलब टेम्परेचर कम इसका मतलब ये है कि यहाँ पर जो प्रेशर होगा वो बहुत ही ज़्यादा लो होगा। यहाँ पर लो प्रेशर होता है, यहाँ पर जो हवाएं होती है काफ़ी ज़्यादा बड़ी होती है, कोल्ड हवाएं होती है, ठंडी एयर होती है, यहाँ का प्रेशर लो होता है। इस प्रकार से ये जो विंड होती है ना वो एंटी क्लॉकवाइज घूमती है, ठीक है। क्लॉक ऐसे घूमता है तो ये एंटी क्लॉकवाइज यहाँ पे विंड घूमती है, इसके कारण यहाँ पर पोलर वर्टेक्स देखने को मिलता है। पोलर वर्टेक्स का सीधा सीधा मतलब है दोनों ध्रुवों पर, दोनों पोल पर, यानी नॉर्थ पोल और साउथ पोल पर यहाँ पर लो प्रेशर होता है, ठीक है। लो प्रेशर होगा, टेम्परेचर कम होगा, तो यहाँ पर जो विंड होगी वो काफ़ी भारी होगी, कोल्ड होगी विंड और भारी होगी। तो ये विंड है ना एंटी क्लॉकवाइज घूमती रहती है, इसके कारण क्या बनता है, यहाँ पर पोलर वर्टेक्स बनता है। अभी क्या देखा गया, समताप मंडल है, यहाँ पर तापमान ज़्यादा बढ़ रहा है, यहाँ पर गर्मी ज़्यादा बढ़ रही है, तो यहाँ की जो ओजोन है वो पोलर की ओर आ रही है, ओजोन है वो पोलर की ओर खिसकती जा रही है, ये प्रभाव देखने को मिला है, ठीक है। तो ये चीज़ें न्यूज़ में थी। अब हमने देख लिया यहाँ पर तापमान निम्न होता है, जो वहाँ की हवा होती है वो काफ़ी कोल्ड होती है, तो ये जो वोर्टेक्स, वर्टेक्स का मतलब ही क्या होता है, एंटी क्लॉकवाइज। वर्टेक्स का मतलब ही एंटी क्लॉकवाइज होती है, यानी वामावर्त होता है, ठीक है। यहाँ पर ध्रुवों पर ठंडी हवा देखने को मिलती है, जिसके कारण गर्मियाँ होती है वो कमजोर होती है और सर्दियाँ बहुत ही ज़्यादा प्रबल होने को देखने को मिलती है। तो ये हमारा आर्टिकल था पोलर वर्टेक्स के बारे में। नेक्स्ट जो आर्टिकल है वो दामोदर रिवर के बारे में। क्यों न्यूज़ में दामोदर रिवर? कुछ योजना बनाई जा रही है, इसमें पॉल्यूशन वगैरह बहुत ज़्यादा फैल गया, जिसे कम करने के लिए कुछ स्कीम बनाई जा रही है। तो दामोदर रिवर के बारे में बात कर लेते हैं। उद्गम ओरिजिन कहाँ से होता है? ये खरमेट पहाड़ी है, खरमेट हिल है, कहाँ पर? ये झारखंड के पलामू डिस्ट्रिक्ट में छोटा नागपुर, छोटा नागपुर का पठार है, तो वहाँ से इसका ओरिजिन होता है। तो आपको ओरिजिन के बारे में पता होना चाहिए। इसका ओरिजिन झारखंड के पलामू डिस्ट्रिक्ट में छोटा नागपुर का जो पठार है वहाँ पर से इसका ओरिजिन होता है। छोटा नागपुर प्लेट्यू से इसका ओरिजिन होता है। दामोदर रिवर है वो गंगा रिवर बेसिन है, उसका पार्ट है, ठीक है। गंगा रिवर बेसिन बहुत लंबी चौड़ी है, तो उसका ये पार्ट है। दामोदर की जो ट्रिब्यूटरी यानी सहायक नदियों के बारे में बात करें तो बराकर है, कोनार है, बोकारो है, हावड़ा, जमुरिया, घरी है, इनके बारे में पता होना चाहिए कि जो दामोदर रिवर है उसकी सहायक नदियाँ कौन कौन सी है, इनकी ट्रिब्यूटरीज कौन कौन सी है। तो ये सारी इनकी ट्रिब्यूटरीज है। इसे बंगाल का शोक भी कहा जाता है। क्यों कहा जाता है? इसके कारण बंगाल में शोर जो काफ़ी ज़्यादा बाढ़ वगैरह देखने को मिलती है। तो ये हमने दामोदर रिवर के बारे में बात कर ली। नेक्स्ट जो हमारा आर्टिकल है वो चीतल हिरण के बारे में। चीतल हिरण को या इसे स्पॉटेड डियर को, स्पॉटेड डियर न्यूज़ में क्यों है? न्यूज़ में इसलिए कि ये सुभाष चंद्र बोस जो आइलैंड है वहाँ पर इनकी संख्या लगातार बढ़ती जा रही है, इसके कारण काफ़ी नुकसान हो रहा है, काफ़ी दिक्कतें फेस कर रहे हैं, इसलिए न्यूज़ में चीतल हिरण के बारे में बात कर लेते हैं। चीतल हिरण जो स्पॉटेड डियर है कहाँ का देखने को मिलता है? बांग्लादेश है, भारत है, नेपाल है, पाकिस्तान है, श्रीलंका है, हिमालयन जो रीजन है वहाँ पर ये देखने को मिलता है। यानी कि जो इंडो पैसिफिक है, सॉरी इंडो सब इंडियन कॉन्टिनेंट है, वहाँ पर ये देखने को मिलता है। यानी भारतीय जो उपमहाद्वीप है वहाँ पर ये देखने को मिल जाती है। और यहाँ, यहाँ की ये एंडेमिक स्पीसीज है, यानी कि स्थानिक है, ओनली जो इंडो मतलब जो है ना भारतीय उपमहाद्वीप यहीं पर देखने को मिलती है, इसके अलावा ये कहीं देखने को नहीं मिलती है, इसलिए इसे भारत की उपमहाद्वीपीय, भारतीय उपमहाद्वीप की स्थानिक प्रजाति भी कहा जाता है, ठीक है। इसका जो हैबिटेट है, हैबिटेट के बारे में बात करें तो ये गर्मी के दौरान कहाँ पर हो जाती है? रिवराइन फॉरेस्ट होते हैं ना, जहाँ नदियों के नज़दीक फॉरेस्ट होते हैं वहाँ चली जाती है। मानसून के दौरान ये साल वृक्ष जो वन होते हैं, साल के वन, वहाँ देखने को मिलती है। गर्भधान की अवधि कितनी होती है? 231 और 235 दिनों की होती है। क्या क्या खाते हैं? ये सारी चीज़ें, फूल है, फल है, पत्तियाँ खाते हैं।
और जो मेल है ना उनके ही सींग होते हैं, जो मेल के होते हैं उनके सींग होते हैं, फीमेल के सींग नहीं होते। आईयूसीएन लिस्ट कंसर्न में खतरे क्या क्या है, मानव अतिक्रमण कर रहा है, विदेशी जो पादप है उनके कारण को खतरा देखने को मिल रहा है। तो आपको ये चीज़ें पता, क्योंकि एक बार ना हाथी से संबंधित पूछा था हाथी की गर्भधान की अवधि कितनी होती है, यूपीएससी ऑलरेडी क्वेश्चन पूछ चुका है, तो थोड़ी बहुत आइडिया होना चाहिए आपको। ये चीतल हिरण के बारे में हमारा आर्टिकल था। नेक्स्ट जो आर्टिकल है वो पर एंड पॉली एल्कोरिन सब्सटेंस के बारे में। देखो पर एंड पॉलीफ्लोरो एल्कली सब्सटेंस के बारे में, तो ये सब्सटेंस है ना, ये क्या चीज़ है और न्यूज़ में क्यों, आईआईटी मद्रास के द्वारा पाया गया जो बकिंघम नहर है, ठीक है, अड्यार रिवर है, और ये जो चेम्बरकम रिवर है यहाँ पर यहाँ इसकी उपस्थिति पाई गई। किसकी उपस्थिति पाई है? पर एंड पॉलीफ्लोरो एल्कली सब्सटेंस की, यानी कि पी एफ ए एस की उपस्थिति पाई गई है, इसके लिए ये न्यूज़ में है। ये जो पी एफ ए एस है ना, इसे फॉर एवर केमिकल भी कहा जाता है, ये कभी नष्ट नहीं होते। तो ये जो सिंथेटिक केमिकल का हिस्सा है काफ़ी नष्ट नहीं होते हैं, इनके नुकसान भी बहुत ज़्यादा होते हैं। अगर ये पर्यावरण में एक बार घुस जाते हैं तो ये नष्ट नहीं हो सकते हैं, इसके कारण हमें बहुत ज़्यादा नुकसान हो सकता है, जैसे कि हार्मोन है वो इम्बैलेंस हो सकते हैं, लीवर में नुकसान हो सकता है, तो इसकी समस्या बहुत ज़्यादा देखने को मिलती है, इसलिए ये न्यूज़ में था, तो इसके बारे में पता होना चाहिए आपको। नेक्स्ट हमारा आर्टिकल चांगपा के बारे में। तो देखो चांगपा न्यूज़ में क्यों है, ये तो महत्वपूर्ण नहीं है। चांगपा एक जनजाति है, चांगपा एक ट्राइबल है, कहाँ पर देखने को मिलती है? ये तिब्बत के रीजन में देखने को मिलती है। ये अर्ध घुमंतु है, यानी कि पूर्ण घुमंतु नहीं है। पूर्ण घुमंतु क्या होता है, उसे नोमेडिक्स कहा जाता है, ये सेमी नोमेडिक्स है, ठीक है। तो नोमेडिक्स मतलब एक जगह से दूसरी जगह से जाती रहती है, उसे चांगपा मतलब जो ट्राइब को घुमंतु कहा जाता है। तो ये चांगपा है, अर्ध घुमंतु है, यानी सेमी नोमेडिक्स है। कहाँ देखने को मिलती है? ये लद्दाख के रीजन में देखने को मिलती है। ये चांगपा नामक जो रिवर बकरियाँ होती है उनको चराते हैं। ये जो बकरियाँ होती है, ये जो गोट्स होती है, इसमें रेशा मिलता है, पश्मीना नाम का जो रेशा मिलता है वो यहीं से मिलता है। ये याक होते हैं उनको भी पालते हैं। तिब्बत जो, जो बुद्ध धर्म है उनको ये अपना के रखे है। और ये जो है ना एक तंबू में रहते हैं जिसे रेबू कहा जाता है। तो थोड़ा बहुत आइडिया इनके बारे में भी होता है, चांगपा क्या चीज़ है, कहाँ देखने को मिलते हैं। तो चांगपा एक जनजाति है जो कि लद्दाख के रीजन में देखने को मिलती है। नेक्स्ट जो आर्टिकल है प्लेस से न्यूज़ से संबंधित है, एक्वाडोर से संबंधित है। न्यूज़ हमारे लिए इंपॉर्टेंट है नहीं, हम बात कर लेते हैं एक्वाडोर के बारे में। एक्वाडोर कहाँ पर है? एक्वाडोर दक्षिणी अमेरिका में, ठीक है, साउथ अमेरिका का एक देश है। और साउथ अमेरिका में किस जगह पे? साउथ अमेरिका उत्तर पश्चिम में देखने को मिलता है इक्वाडोर। इसकी राजधानी क्या है? इसकी राजधानी कीटो है, ठीक है। ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए। कौन कौन से नेबर कंट्री इसकी सीमा किस किस से लगती है? यहाँ पर पेरू से सीमा लगती है और ऊपर इसकी सीमा लगती है वो लगती है कोलंबिया से। ये देखो कोलंबिया ऊपर है और नीचे है पेरू, और इधर यहाँ से पैसिफिक ओशियन आ गया। तो इस चीज़ों के बारे में आपको पता होना चाहिए। कोलंबिया पैसिफिक ओशियन से इसकी सीमा लगती है। फिर ये गैलापागोस जो आइलैंड है वो भी इसी का इक्वाडोर का पार्ट है। तो गैलापागोस आइलैंड है वो कहाँ पर लोकेटेड है? पैसिफिक ओशियन में। किसका पार्ट है? ये इक्वाडोर का पार्ट है, ये आपको पता होना चाहिए। भूमध्य रेखा इसी से होकर गुजरती है, यानी इक्वेटर जो लाइन है तो वो यहीं से होकर गुजरती है, इसी इसी इक्वाडोर भी कहा जाता है। एंडीज जो पर्वत श्रृंखला है वो यहीं पर देखने को मिलती है। अमेजोन है, गुआस है, पुंटा या कुछ इंपॉर्टेंट रिवर है।
और कुछ इंपॉर्टेंट यहाँ पर एक्टिव ज्वालामुखी भी है, वॉल्केनो जैसे कि कोटोपैक्सी है, तुंगवरा है, कुछ यहाँ पर ये ज्वालामुखी देखने को मिलती है। ऊंची चोटी माउंट चिम्बोरा जो है वो यहाँ की सबसे हाईएस्ट पीक है, तो ये चीज़ भी आपको पता होनी चाहिए। नेक्स्ट जो आर्टिकल है वो अग्निबाण से संबंधित है, अग्निबाण शॉर्टेड के बारे में। क्यों न्यूज़ में था, न्यूज़ हमारे लिए इंपॉर्टेंट है नहीं, हम बात कर लेते हैं अग्निबाण शॉर्टेड के बारे में। सबसे पहले इसका फुल फॉर्म अग्निबाण सब आर्टिकल फुल फॉर्म इसकी क्या है, Agnibaan sub orbital technology demonstration, ये इसकी फुल फॉर्म है। अब ये जो है ना, ये क्या है, ये एक लॉन्चिंग व्हीकल है, ठीक है, ये क्या है, एक लॉन्चिंग व्हीकल है। तो ये अग्निकुल पेटेंटेड इंजन द्वारा संचालित ये एक लॉन्चिंग व्हीकल है। ये दुनिया का ऐसा व्हीकल, पहला व्हीकल है जो थ्री डी प्रिंटेड है और सेमी क्रायोजेनिक रॉकेट इंजन है। सेमी क्रायोजेनिक मतलब जो क्रायोजेनिक इंजन होते हैं उसका आधा पार्ट है, तो cryogenic semi cryogenic rocket engine है। कहाँ से ये लॉन्च किया गया है, ये जो श्री श्रीहरिकोटा है उसके अंतर्गत एक नया प्राइवेट, पहले तो श्रीहरिकोटा है तो वो भारत गवर्नमेंट का है, यहाँ पर एक निजी यानी कि प्राइवेट लॉन्च पैड बनाया गया है, यहाँ से ये लॉन्च किया गया। ये भारत का पहला जो प्राइवेट लॉन्च पैड है, यहाँ से इसे लॉन्च किया गया। विशेषता क्या है, ये पहला जो व्हीकल होगा जो कि सेमी क्रायोजेनिक होगा, ठीक है, काफ़ी ये सस्ता होगा और इसकी जो वेट है वो भी काफ़ी कम है। साथ ही साथ में ये मोबाइल है, मतलब आसानी से एक दूसरी जगह ले जाया जा सकता है। इसमें 100 किलोग्राम से 700 किलोग्राम तक की, 700 किलोमीटर तक की ऊंचाई तक ये ले जा सकता है, यानी 100 किलोग्राम जो पेलोड होते हैं उसको 700 किलोग्राम की ऊंचाई तक ले जा सकता है। और इसे किसने बनाया है, इसको जो आईआईटी की एक स्टार्टअप है, मद्रास का एक स्टार्टअप है, उनके द्वारा इसे बनाया गया था। इसको 2020 में इसे लॉन्च किया गया था, ठीक है। तो ये हमारा पूरा आर्टिकल था शॉर्टेड के बारे में, अग्निबाण शॉर्टेड के बारे में। तो ये प्राइवेट का एक ये पता होना चाहिए कि लॉन्चिंग व्हीकल है प्राइवेट कंपनी का, तो इसको लॉन्च किया गया अभी, इससे संबंधित है। तो आज की डिस्कशन में इतना ही था और thank you, thank you very much for discussion. Video काफ़ी लंबा हो जाता है, वीडियो लंबा रखना या नहीं रखना इसके बारे में भी आप बता सकते हो कमेंट में, क्योंकि वीडियो लंबा हो जाता है और इसके कारण से कुछ आर्टिकल कवर नहीं कर सकते, सारे आर्टिकल कवर करने तो फिर वीडियो लंबा हो जाएगा, तो इसके बारे में जरूर एक बार बताना। Thank you, thank you very much for discussion.